आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार दोस्तो एक शिक्षक समाज को नई दिशा प्रदान करता है बच्चों के भविश्य को उज्वल बनाता है एवं देश के निर्मान में अपना महतुपूर्ण योगदान देता है अभी भावकों के नाम कुछ बाते हैं जिन्हें मैं कवश्य ही आगे बढ़ाएं आपके एक या दो बच्चे हैं और कभी कभार आप उनकी शरार्तों पर जल्ला कर उन पर हाथ उठा देते हैं तो जरा सोचिएगा कि एक शिक्षक इतने सारे बच्चों को कैसे संभालता है आप खुद टीवी या मोबाइल में व्यस्त हैं दिखिले फूल को जिड़क देते हैं जाओ भागो पढ़ाए करो चरा मन को श्यांत करके विचारिएगा कि एक शिक्षक किस तरहें अलग-अलग बुद्धी वाले और अलग-अभिरुची वाले बच्चों को 45 मिनट तक एक सुत्र में बांध के रखता है अपनी कक्षा मे आपका बच्चा दिन भर गेम खेलता है घर पर पढ़ता नहीं है इसकी भी शिकायत आप शिक्षक्षक करते हैं क्या करें हमारा मुन्ना तो हमारी बात ही नहीं सुनता जरा डराईए इसे अरे भाई बच्चे को डराना है तो उसे किसी बाग के सामने ले जाओ आप ग्रू शिक्षक कर व्यक्तिगत जीवन भी होता है उसकी भावनाई होती है उसकी सीमाई होती है अन्य विभागों के कर्मचारियों की तरहें शिक्षक सिर्फ एक वेतन भोगी ही नहीं होता इसमें सिर्फ सेवा का आदान प्रदान ही नहीं होता बलकि छात्र शिक्षक के बीच त जो कि आपकी संतान को शिक्षा दे रहा है उसकी एक गलती आपसे प्रदास्त नहीं होती आपका बच्चा वो बच्चा जिसके लिए आपने मंदिरों और अस्पतालों के जाने कितने चक्कर काटे होंगे अगर एक ही चीज तीन या च्यार बार पूछ ले तो आपके शरीर का तापमान बढ़ जाता है अब जरा सोचिए कि एक शिक्षक किस धहरिये के साथ बताता है कि तीन जमा एक और एक जमा तीन दोनों बराबर होते हैं भले ही ये एक दूसरे के विप्रीत नजर आते हैं अगर वास्तों में बात समझ में आ गई हो तो आप से हाथ जोड़ कर विनती है कि आप हर शिक्षक को भगवान ना सही कम से कम इनसान समझ कर उतना सम्मान अवश्य दें जो कि एक इनसान को मिलना चाहिए सभी शिक्षक बंदों को समर्पित एवं सभी सम्मानित अविभावकों को चिंतन करने हे दू प्रेशित है ये बात आप सभी का शुक्रिया नमस्कार जैहिंद